नबस्कार दोस्तों दोस्तों आईए आज देख लेते हैं ओशद मैथमेटिक्स का बहुत ही इंपोर्टेंट चेप्टर है ओशद या एब्रेज दोस्तों मैं आपसे वादा कर रहा हूँ कि जिस बच्चे को आज दिन तक कोई भी टीचर ना पढ़ा पाया हो या ना समझा पाया हो उसे मैं एब्रेज या ओसद जरूर सिका दूँगा ये मैं आपसे वादा कर रहा हूँ तो दोस्तों बस हमारा वीडियो लास तक देखिए और एक एक कॉंसेट को समझेए बादा कर रहा हूँ कि आज के बाद कभी भी एब्रेज का कोई भी प्रसन नहीं फसेगा तो आईए स्टार्ट करते हैं एकदम बेसिक से जैसे मैं आपको अगर ओसद की तरफ ले चलूँ एब्रेज की तरफ ले चलूँ तो इसमें कुछ की वर्ड है या की पॉइंट है जिनको हमको मुझबानी याद रखना है जैसे दोस्तों आईए देखते हैं तो आउसद का मतलब क्या है ध्यान से समझेंगे सभी बच्चे आउसद हुआ है माप है जो संख्याओं के किसी समू की या किसी गुरुप की विसेस्ता को एक संख्या द्वारा बताती है एक संख्या द्वारा बताती है कहने का मतलब माल लेते हैं कोई संख्याओं गुरुप में दी है जैसे 1, 2, 3, 4, 5 अब इसकी जो गुरुप में संख्या दी हैं, इसकी विसेस्ता को किसी एक संख्या के दोरा, किसी संख्या की विसेस्ता को एक संख्या के दोरा बताती है, कहने का मतलब इसका जो एबरेज होगा, वो कितना होगा, दो इधर, दो इधर, तीन, तो यह किस से तीन, किसी एक संख संख्या से रेप्रेजन्ट कर देता है जैसे हमने लिख दिया 1 2 3 गुरुप में है 1 2 3 अब हमें एबरेच चाहिए तो मिडल वैलू होती है यहीं हमारा क्या हो गया 2 किसी एक संख्या से रेप्रेजन्ट कर दिया जाता है आईए अब इसको हटा देते हैं तो आईए अब यह समझ लिया पहला क्या है एक बार फिर से औसद वहमाप है जो संख्याओं के किसी समू की विसेस्ता को एक संख्या के दोवारा रप्रेजेंट कर दे या बताती हो उसे एबरेज कहते हैं पहला पॉइंट क्लियर सभी बच्चों का दूसरा औसद का एक इकलौता फार्मूला है दूसरा फार्मूला नहीं बना है दोस्तों ओसद या एबरेज बराबर कुल रासियों का योग अपान कुल रासियों की संख्या अगर इसको इंग्लिस में लिखें तो एबरेज बराबर टी अपान यन ती अपान यन A for average, T for total, N for number क्लिर तो ये क्या हो जाएगा हमारा average, ये हमारा हो जाएगा total और N for दोस्तो हो जाएगा हमारा number के बाल एकलोता फार्मूला क्या हो जाएगा A बराबर T अपान N अगर यहां से हमको T बराबर लेना है तो क्या हो जाएगा A into N क्लिर ये कलोता फार्मूला इसको मुझवानी याद कर लीजे A बराबर T अपान N आएगा आएगा तीसरी चीज़ तीसरा कीवर्ड है और सत बराबर मद्धमान और सत बराबर क्या होता है मद्धमान मद्धमान मतलब middle value जहां पर भी पूरी math में average की बात होगी वहाँ पर हमेशा middle man या औशद का मलब होता है मद्धमान या उसको बोलते है middle value clear मद्धमान अब जैसे मैं आपको यहीं पर समझाता हूँ clear जले पहले दो point और समझाता हूँ फिर यहाँ पर आता हूँ औशद का मतलब है मद्धमान जब भी औशद बड़ यूज होगा हमेशा वहाँ बीच की value आपको निकालनी होगी next है औशद मान हमेशा जो औशद का मान होता है जो average का मान होता है वो हमेशा smallest number और biggest number के बीच होता है clear जो हमेशा और औशद का जो मान होता है वो हमेशा smallest और biggest number के बीच होता है कहने का मतलब दोस्तो इसको हटा के यहीं पर बताता हूँ जैसे example अगर हमने दे दिया 1, 2, 3, 4, 5 मान लेते हैं बताइए इसमे smallest number कौन सी है ये हमारी smallest number है सबसे छोटी ये हमारी biggest number है सबसे बड़ी तो कभी भी average का मान हमारा क्या है इस smallest और biggest के बीच में ही होगा तो बीच का मतलब कभी पांच नहीं हो सकता कभी एक नहीं हो सकता इन दोनों के बीच में होगा तो जरा देखें इसके बीच में कितना रहा है 3 यही हमारा क्या हो जाएगा average हो जाएगा कहने का मतलब संच मैं कि जब भी संख्याओं का कोई समूधिया है उस संख्याओं में जो सबसे छोटी संख्या होगी और सबसे बड़ी संख्या होगी उन दोनों के बीच में ही मान आएगा कभी न उस से जादा आएगा और ना इस से कम आएगा याद रखिएगा ये चेक करने का तरीका है बहुत ही important keyword है दोस्तों last है ओसद में 0 को भी गड़ना में count कर लिया जाता है जैसे अगर आप कोई ओसदों का कोई समूध दिया है उसमें कोई 0 अंक आ जाता है तो जब 0 अंक आ जाता है तो उसे भी गड़ना में count कर लिया जाता है जैसे example में हाँ पर आपको देता हूँ इसके example समझ में आ गया होगा जैसे एक और में example इसका दे देता हूँ पहले जैसे हमने कर दिया 1,2,3 अब यहाँ पर यह smallest नंबर यह biggest नंबर तो middle value कौन सी हो गई यह कहने का मतलब है कि हमेशा smallest और biggest के मद ही होगी चलिया तो अब हमें एक nest वाला 0 अगर हमने आपको ले लिया मान लीजे 2,3,0,5 और फिर 3 यहाँ पर हमने कर दिया 4 का average गयात कीजिए किलर अब इन संख्याओं का इस समू का average हमें बताना है तो दोस्तो average का मतलब क्या है middle value और हम जानते है A वराबर T अपान N होता है तो हम क्या करेंगे N for T for total तोटल मलब 2 प्लस 3 प्लस 0 प्लस 5 प्लस 4 अपान नीचे क्या होगा संख्याओं की संख्या तो गड़ना में 0 को भी count कर लिया जाता है तो संख्याओं कितनी है 1, 2, 3, 4, 5 तो इस किस से भाग देंगे 5 से भाग देंगे अब उपर आप जोड़ दीजे तो यहाँ पर देखेंगे 5, 4, 9, 9, 10, 11, 12, 13, 14 कितना हो जाएगा 14, 5, इसी को अपना solve कर लिजेगा point में मान आएगा कहने का मतलब है कि औसद में 0 को भी गड़ना में संख्याओं कर लिया जाता है क्लिर, दोस्तों यह वो keyword हैं जिस से आपको यह पता चलेगा कि हमको क्या काम इसमें करना है क्लिर, इतने keyword लेकर के अब हम क्या करेंगे, आगे बढ़ेंगे तो आईए, अब हम इसके बाद आगे बढ़ते हैं, या इस पे चर्चा कर लेते हैं, दोस्तों अगर complete आपको पढ़ना है, और एकदम से इसका concept क्लिर करना है, तो बीडियो को एकदम last तक देखिए और मैं वार वार बोलता हूँ, मैं बीडियो उन्हीं बच्चों के लिए बनाता हूँ, जो रियल में पढ़ना चाते हैं, क्लिर, जो फालतू का और फिजूल का कमेंट्स करते हैं मैं उनके लिए वीडियो नहीं बनाना चाता हूँ, क्लिर, तो दोस्तों आईए यहाँ पर देखिए, जो रियल में पढ़ना चाते हैं, जो मेहनत करते हैं बच्चे, अब यहाँ पर देखिए, औशद का मलब है मध्धमान, तब औशद का मलब मध्धमान है, तो देखिए, मध्ध की बेलू होती क्या है, सबसे पहले जैसे हमने यहाँ ले लिया, A, B, C, माल लेते हैं कोई तीन संख्या है, A, B, C तो बताईए इसमें मिडल मान कौन सा है तो दोस्तों मिडल मान यही है तो यही हमारा क्या हो जाएगा अब अगर हमने ले लिया यहाँ पर A, B, C, D अगर हमने ले लिया A, B, C, D यह विसम संख्या हैं, यह सम संख्या हैं संख्या हूं, संख्या विसम है एक, दो, तीन, विसम है एक, दो, तीन, चार, सम है तो अब जराय देखो कि इसकी जो मिडल मान है वो दोस्तों यहां कहीं मिडल मान होगा मद्ध मान यहां कहीं होगा मद्ध इसका मद्ध बीच यहां कहीं होगी इसकी बीच तो जब यहां होगा तो यही इसका क्या हो जाएगा अब इसी चीज को देखने के लिए मुझे ये हटाना पड़ेगा clear ये चीज हटानी पड़ेगी क्योंकि ये मैं आपको समझा चुका हूँ clear है दोस्तो आईए देखते हैं पहले basic चीज समझो क्योंकि दोस्तो basic अगर आपके समझ में आ गया base क्या है what is average average है क्या तो आप इसके साथ खेलोगे clear देखे अब यहाँ से ले लेते माल लेते हमने आ कर दिया 1, 2, 3 clear अब 1, 2, 3 है तो यहाँ पर बताईए middle one कितना हो गया 2 यही क्या हो गया average आईए हम चेक कर लेते हैं कि average बराबर होता है t upon n तो उपर a is equal to one plus two plus three upon n की value one, two, three तीन है तो नीचे तीन रखेंगे अब यहाँ पर count करेंगे तो तीन, चार, पांच, छे छे में तीन से देंगे कितना हैगा दो देख लिजे दो answer आया था कि नहीं अब इसके बाद हम आगे चलते हैं जैसे हमने कोई संख्या ले ली one, two, three, four अब आपसे average पुछ लिया जैसे यहाँ पर किता था a, b, c, d तो दोस्तों यहाँ देखो one, two, three मतलब यहाँ कहीं middle man होगा तो यहाँ middle man होगा तो बताओ दो और तीन के बीच का मध्ध मान क्या होता है मत्ध है या बीच क्या होगी तो दोस्तों होगा two point five यही हमारा क्या हो जाएगा average आओ निकाल के देख लेते हैं जैसे हमने a is equal to t upon n किया अब t is equal to n किया तो t की value क्या होगी total तो दोस्तों सभी को जोड़ दो 4, 3, 7, 7, 7, 8, 9, 10 total कितना हो जाएगा 10 और संख्याएं कितनी है 1, 2, 3, 4 तो यहाँ पर हमने केरिक दिया 4 अब इसको भाग देंगे तो 4, 2, 8 point लगाके यह आपका कटके आगया इतना आया था कि नहीं आया था तो दोस्तों मद्धमान का मतलब क्या होता है कि अगर बैलू विश्यम दी गई है लाइन से या क्रम से तो यह बीच हो गया और अगर यहाँ पर हम देखेंगे तो यहाँ पर हमारा क्या है यहाँ मिडलमान होगा तो यहाँ तक सभी बच्चों का मैं उम्मीद करता हूँ कि एकदम से थियोरी क्लियर हो गई होगी क्लियर आईए अब हम चलते हैं संख्याओं पर आधारित प्रिस्न जो आपके अकसर एक्जाम में पूछे जाते हैं तो संख्याओं से सम्मंदित प्रिस्न देखें सभी बच्चे एक-एक करके संख्याओं से संबंदित प्रसंद क्या बनते हैं पहले एकदम एक बेसिक देख लेते हैं जैसे किसी ने हमसे कह दिया कुश्यन नंबर वन है किसी ने दोस्तों कह दिया कि यहाँ पर दिया है 8,7 8,7,9,10 9,10 एवं 11 का 11 का ओशत क्या होगा क्लियर क्या होगा क्लियर अब यहसी में आप क्या करोगे देखें यह क्रम से दी गई है 8,9,10 7,8,9,10 इदर उदर दिया है तो अब यहाँ से हम क्या करेंगे एक सिक्वेंस में अगर हम लिख लें क्योंकि एक, दो, तीन, चार, पाँच है तो अगर हम यहाँ लिखेंगे 7,8,9,10,11 यह देखें एक सिक्वेंस में है इसलिए सिक्वेंस का मतलब क्या है दो इधर है, दो इधर है यह मद्धमान हो गया यह हमारा अबरेज हो गया अगर यह सिक्वेंस में इनके बीच का डिफरेंस से ना होता तो हम कैसे लगाते वो देख लो तो यह से दूसरी कंडिशन है यह तो हमने बता दिया कि यह देखते ही हो गया क्यूंकि दो संख्या है अधर है और सभी के डिफरेंसे में अगर कोई दूसरा प्रस्णम से पूछ ले दो, चार, तीन पिर यहां से साथ नो, पिर यहां से दे दे दस, इस तरीके से अब आपको average बताना है तो दोस्तों अब देखें इसको अगर हम sequence से भी लिखेंगे तो क्या होगा दो, तीन, चार, साथ, नो, दस अब आयदी कोई आपसे पूछ ले मान लेते हैं, हम कुछ दरीके ले दस हटा देते हैं आपको इससे समझाने के लिए तो यहां पर एक, दो, तीन, चार, पाँच संख्या हैं तो क्या इसका मान दोस्तों चार होगा नहीं होगा इसका अंसर क्या चार होगा नहीं होगा, क्यों, क्योंकि यह संख्याएं क्या हैं, सभी का डिफ्रेंस समान नहीं है, इसलिए हमें अपना रूल लगाना पड़ेगा A is equal to T upon यन, clear, लगा दीजे तो संख्याओं का योग अपान संख्याओं की संख्या, तो यहाँ पर हो जाएगा 2 प्लस, 3 प्लस 4 प्लस, 7 प्लस 9, अपन संख्याओं की संख्या, 1, 2 3, 4, 5, यहाँ पर क्या रखेंगे, 5, अब इसको आपको solve करना होगा, तो इसको आप solve कर दीजेगा, दोस्तों, देखिए मैं कर देता हूँ 7, 3, 10 10, 29 19, 20 21, 22, 23 24, 25, कितना हो जाएगा 25 बटे 5, वो इसको कर देंगे, तो कितना हो जाएगा, 5 हो जाएगा, clear, तो यहाँ पर कहने का मतलब है, कि इन समों का ओश्द कितना होगा, average is equal to 5 होगा, यह कहने का मतलब है, 4 और क्योंकि यह sequence में नहीं है, इसलिए इसका ओश्द होगा 5, अब जरा देखिए, कि हमने एक अगर यह same दिया है, तो direct tap बता देंगे अगर नहीं दिया है, तो फिर आपको इसमें यह formula लगाना होगा, संख्याओं पर आधारत आईए, अब आगे चलते हैं, नेस्ट प्रसन पे नेस्ट प्रसन पे चलते हैं, एकदम दोस्तों basic से समझी है, फिर एकदम tap पर आपको ले जाऊंगा, जैसे पहला question बना प्रथम 50 प्राकृतिक संख्याओं का ओसत क्या होगा, प्रथम 50 प्राकृतिक संख्याओं का ओसत क्या होगा, तो दोस्तों अगर प्रथम 50 प्राकृतिक संख्याओं हम लें, तो देखिए, मैं इसको एक नए तरीके से आपको सब कुछ बताने जा रहा हूँ उसको बहुत concentrate होके देखिए जैसे question है हमारा, माल लेते हैं कि 1 प्लस 2 प्लस 3 प्लस 4 प्लस डॉट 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 यन लगातार यन प्राकृतिक संख्याओं का योग आप जानते हो, यन इंटू यन प्लस 1 वाई 2 होता है कितना होता है, लगातार यन प्राकृतिक संख्याओं का योग बराबर n into n plus 1y2 where जहां पर n क्या होता है last पद या antim पद होता है clear तो अब ज़रा देखो के हम कुछ नहीं करेंगे बस यदि हमें किस चीज को लगातार यन प्राक्रतिक संख्याओं को लगातार यन प्राक्रतिक संख्याओं का वर गे कोई पूछले तो average is equal to इनका क्या होता है योग तो इनका ये होता है और average में सिर्फ इहां से N हटा दिया जाता है तो क्या हो जाएगा N plus 1 Y2 N plus 1 Y2 N हटाए where N is equal to L हो गया अब आपसे किशी ने पूछा कि लगातार question है UP में UP पुलिस में आया था पर्थम 50 प्राकृतिक संख्याओं का ओशत क्या होगा clear अब आप question समझो 1,2 या 1,2,3 clear 1,2,3 dot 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 50 प्राकृतिक संख्याओं है सभी का क्या हो जाएगा difference हमान है तो अब हम जानते हैं लगातार यन प्राकृतिक संख्याओं का यो तो बताईए अंतिम पद कितना है इसमें 50 है अंतिम पद कितना है 50 है तो हमें यहाँ पर क्या रख देंगे सीधे इस फार्मूलें पुट कर देंगे तो average is equal to 50 plus 1 upon 2 2 होगा तो यहाँ पर दो दिया है और इसी को solve कर लेंगे तो 51 बटे 2 यह निकि इसको भाग देंगे तो क्या हो जाएगा 25.5 किलर आंसर कितना हो जाएगा इसका 25.5 समझ में आया किलर तो अगर आपको योग पता है तो यह सिर्फ N हटा देंगे तो यह मान पता चल जाएगा किलर दूसरा बहुत सारे तरीके हैं इसके एक तरीका यह है पहला तरीका अगर हम लगा के दिखाएं तो क्या होता है यह हमने लगा के दिखा दिया दूसरा तरीका क्या हो जाएगा A बराबर T अपान यन यह भी लगा दीजिए आप संख्याओं का योग अपान संख्याओं की संख्या फिर इसके बाद हम दूसरा ट्रिक के बाद आपको और भी ट्रिक बता देते हैं जैसे आप जानते हैं कि average बराबर sn अपान यन sn का होता है sn बराबर n अपान 2 a plus n minus 1 into d a p और g p स्रेणी से इससे भी आपका निकल जाएगा एक और फार्मूला a बराबर l plus a y 2 इससे भी आपका निकल जाएगा फिर एक आपने अभी जी निकाला चौथा मेथड क्या हो जाएगा a बराबर n plus 1 by 2 तो मेथड दोस्तों देखिए बहुत हैं हमारे पास सब तरीकों से आप इसको निकाल सकते हो s n निकाल लीजे s n मतलब सभी का योग निकाल दीजे n से भाग दे दीजे a मतलब होता है इसका प्रथम पद a मतलब यहाँ पर प्रथम पद l मतलब अंतिम पद दो से भाग देंगे अंसरा जाएगा और एक तरीके से हम आपको निकालके दिखा चुके हैं तो चार तरीके से आप कोई भी प्रशन को solve कर सकते हैं आईए अब इसके बाद आगे चलते हैं तो अगर कोई प्राकरतिक संख्या के लिए बोलता है कि पृफ्धَम 10 प्राकरतिक संख्या पर्थम 20 प्राकरतिक संक्या किलर किसी का भी पूछे सीधे आंसर मार दीजेगा आप इसी के बाद हम आपको दूसरा कोशन बताते हैं अब यदि कोई आप से पूछ लेता है दूसरा कोशन पूछ लेता है देखे क्या है दूसरा कोशन प्रथम 25 प्राकर्तिक संख्याओं के बर्गों का योग तो देखे बर्गों का योग के लिए चलते हैं वन का स्क्वाइर, टू का स्क्वाइर, थ्री का स्क्वाइर, डॉट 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 यन का होल स्क्वाइर ये यन का होल स्क्वाइर के योग अगर कोई कह दे लगातार यन प्राक्रतिक संख्याओं के बरगों का योग आप जानते हो यन इंटू यन प्लस वन तू एन प्लस वन अपान क्या होता है दोस्तो 6 ये होता है कि नहीं लगातार यन प्राक्रतिक संख्याओं के बरगों का योग जहां पर वेर N is equal to L जहां पर N क्या होता है अन्तिम पद होता है अब यह दी इसी चीज़ को हमें average में convert करना है तो लगातार यहन प्राक्रतिक संख्याओं के बरगों का योग चाहिए तो इसी को हमें अगर average में convert करना है तो दोस्तों A कैन यहां से हटा दीजे यह वाला तो क्या बचेगा N प्लस 1 और यहां पर 2 N प्लस 1 अपान 6 क्लिर और जहां पर N का मान क्या होगा L क्लिर अब जो प्रस्न देखिए बना है वो क्या था प्रथम 20 प्राक्रतिक संख्याओं के बरगों का योग कहने का मतलब 1 स्कॉर 2 स्कॉर 3 स्कॉर डॉट डॉट 20 स्कॉर का एबरेज आपको बताना है क्लिर तो अब दोस्तों जनरली निकालेंगे तो हलत खराब हो जाएगी लेकिन करेंगे कैसे यहां से L यहां मतलब क्या हो जाएगा 20 तो यहां पर हम किता रख देंगे एबरेज बराबर रखें यहां पर 20 प्लस 1 क्लिर यहां पर बीद दुना 40, 40 और 1 41 बटे नीचे किता हो जाएगा 6 क्लिर अब यहीं से आप इसको कट पिट लिजेगा जो होगा वही हमारा आंसर हो जाएगा क्लिर जो होगा वही हमारा आंसर हो जाएगा आप इसको कर लीजेगा क्लिर तो पचीस सुरी यहां पर बीस के पचीस कहा था यह पचीस है क्लिर पचीस के प्राकरतिक संख्याओं के बरगों का योगत यहां पर क्या रखेंगे पचीस रखेंगे यहां पर पच्चे दुना पचास और पचास और एक कित्ता हो जाएगा एक क्या वन तो समझ में आ रहा है दोस्तों कहने का मतलब है आईए नेस्ट इसके बाद फिर देख लेते हैं तीसरा परसंट क्या बनेगा आपका तीसरा परसंट बनेगा प्रथम पंदरा प्राकृतिक संख्याओं के घनों का औसत क्या होगा अब घनों के लिए भी आप देख लिजे अब हम जानते हैं कि 1 क्यूब प्लस 2 क्यूब 1 क्यूब प्लस 2 क्यूब प्लस 3 क्यूब प्लस डॉट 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 यन क्यूब is equal to अगर हमें लगातार या प्रथम यन प्राकृतिक संख्याओं के घनों का योग पता हो जाए तो इसका अबर्ग होता है क्या होता है n into n प्लस 1y2 1y2 के पावर whole square यह होता है लगातार यन प्राकृतिक संख्याओं के घनों का योग जहां पर n is equal to क्या होता है l जहांपर n का मान होता है अंतिम पद तो यह चीजें आपको मैं नहीं average पढ़ा रहा हूँ इसलिए यह average अब इसका average अगर कोई पूछ ले कि लगातार यहन प्राकृतिक संख्याओं के घनों का उसद क्या होगा तो एक n इसमें से हटा दो तो इधर n 2 है तो यह n square तो क्या बचेगा? n बचेगा n प्लस 1 का n प्लस 1 का whole square अपान नीचे दो दूना कित्ता हो जाएगा 4 यहीं दोस्तों क्या हो जाएगा ओसद हो जाएगा where n is equal to l जहांपर n क्या होगा अंतिम पद होगा अब कोई आप से पूछ लिए question है प्रथम 15 प्राकरतिक संख्याओं के घनों का ओसद क्या होगा? तो 15 तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? 1 cube प्लस दोस्तो 2 cube प्लस dot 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 15 cube तो बताइए अंतिम पद कितना है? 15 तो यहाँ पर रख देंगे 15 तो यहाँ पर हो गया 15 15 तो 16 तो 16 का whole square और नीचे कितना हो जाएगा? 4 clear? then solve कर लीजेगा वही क्या हो जाएगा? answer हो जाएगा clear? तो दोस्तों तीनों concept इक दम clear हो गए? अगर आपको इन सभी का योग पता है तो average में सिर्फ n हटा देते हैं इसमें सियन हटा देंगे average बन जाएगा इस फारमूले सियन हटा देंगे average बन जाएगा इस फारमूले सियन हटा देंगे average बन जाएगा तो question बनता है देखे पर्थम 20 प्राकर्तिक संख्याओं का उसद क्या होगा? पहले बाले से निकल जाएगा दूसरा question बना है प्रथम 25 प्राकृतिक संख्याओं के बर्गों का उसद क्या होगा दूसरे बाले से निकल जाएगा पिर तीसरा question बना है प्रथम 15 प्राकृतिक संख्याओं के घनों का उसद क्या होगा तो तीसरे बाले से निकल जाएगा क्लिर तो आपने क्या सीख लिया सीधे सीख लिया फिर बर्ग सीख लिया और घं सीख लिया क्लिर अब इसके आगे हम चलेंगे तो इतना सभी बच्चे नोट कर ले इतना सभी बच्चे नोट कर ले फिर हम इसके आगे बताते हैं आईए अब इसके आगे हम चलते हैं तो देखेंगे सभी बच्चे ध्यान से अब क्या है कि नेस्ट प्रसन बना है प्रथम तीस समसंख्याओं का उसद क्या होगा अब चर्चा होगी समसंख्याओं पे इसको मेड़ दे अभी प्राकृतिक संख्याओं पे चर्चा हो रही थी से और कितना जल्दी और कितने आसानी से आपका question आता है तो है हमारा फिर हमने स्थ हैं कहने का मलब 2 प्लस 4 प्लस 6 प्लस 8 प्लस dot dot प्लस यन क्या है प्रथम यन समसंख्याओं का प्रथम यन समसंख्याओं का योग अब जड़ा देखो अभी उपर हमने पढ़ा था कि जब सभी था 1 प्लस 2 प्लस 3 dot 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 यन तो यन इंटू यन प्लस 1 y2 था ना तो यहां से हमने क्या हटा दिया था तो वो औसद बना था अब यहां से हम क्या हटा देंगे 2 तो यह क्या बनेगा n इंटू यन प्लस 1 क्योंकि हर बार दो आएगा यही हमारा क्या हो जाएगा इसका योग हो जाएगा वेर n इज इक्वल टू लवाई 2 किलर लवाई 2 हो जाएगा जैसे आईए चेक करा देते हैं अगर समझना है योग निकालना है चलिए सिंपल सा इतने का योग आप कर लीजे तो यह इतने का योग कितना होगा 20 आईए अब इस फार्मूले से निकाल के देखते हैं अंतिम पद कितना है 8 तो n is equal to 8 बटे 2 और इसको कर देंगे तो कितना होगा 4 अब 4 की value यहां रखो 4 4 प्लस 1 क्लिर तो क्या हो जाएगा 4 इंटू 5 4 पंचे 20 आया था कि नहीं क्लिर तो कितना बड़ा भी योग आप इस फार्मूले से निकाल सकते हैं और हमारा फार्मूला भी क्या है correct है अब आगे आईए अगर इसको हमें average में बनाना है तो दोस्तों सिर्फ n हटा दीजे क्या बचेगा n प्लस 1 यह हमारा n प्लस 1 average हो गया और जहां पर n is equal to ly 2 आईए चेक कर लेते हैं जैसे अगर हमने इसी का चेक करवाते हैं आपको तो यह क्या हो जाएगा a is equal to t upon n हो जाएगा तो total बताईए उपर अभी आपने 20 काउंट किया है तो 1, 2, 3, 4 यहां पर क्या रखेंगे 4 तो 4, 5, 20 average कितना होगा 5 आईए फार्मूले से देख लेते हैं a is equal to n की value बताईए यह कितनी है आठ यहन की value कितनी है आठ तो n की value आठ है तो 8 वटे 2 यहनी की n की value 4 तो यहां पर 4 प्लस 1 यहनी की total 5 इसका मतलब आंसर आलवेज सही है तो अगर आपको योग पता है तो आप एक सिकंड में आंसर बाहर कर देंगे तो अब जो प्रिस्न बना है देखें दोस् क्या होगा तो प्रथम 30 समसंख्याओं का उसा देनी की n की value 30 है तो यह बराबर 30 प्लस 1 is equal to कितना होगा 31 यहीं अंसर हो गया और भी तरीके हैं solve करने के लेकिन मैं एक track पे आपको लेके जा रहा हूं जिससे आपका योग भी clear होता जा रहा है और average भी clear होता जा रहा है तो अब कहने के मलब है 2 4 6 dot dot 2 n होता है तो n की value 30 है तो n की value किती है 30 तो यहाँ पर रखेंगे तो 2 4 6 dot dot 60 यहीं कि प्रथम पद यह A हो गया यह इसका L हो गया हम जानते हैं A बराबर L प्लस Y2 यहीं अंसर हो गया 2 प्लस 60 बटे 2 यहीं कि कितना हो जाएगा 62 बटे 2 कर देंगे तो 31 तो भी तो अंसर आएगा तो तरीके दोस्तों बहुत हैं लेकिन जो मैं एक track बताना चाहता हूँ जिससे आपके दो-दो काम हो जाएगे तरीके हमारे पास बहुत हैं बस आप comment जब बस आप इसमें समझ जाएए जो आप समझ लेंगे वही अंसर हो जाएगा नेस समसंख्याओं के बरगों का उसत कहने का मतलब 2 के पावर होल स्कॉयर 4 के पावर होल स्कॉयर 6 के पावर होल स्कॉयर 8 के पावर होल स्कॉयर . . . यन स्कॉयर समसंख्याओं के बरगों का उसत अब क्या होगा is equal to तो अब आप जानते हो दोस्तों कि क्या कहते हैं प्रथम यन स समसंख्याओं के बरगों का उस्थ, अभी आपने बरगों का फार्मूला क्या पढ़ा था, यन, यन प्लस वन, टू एन प्लस वन, अपान सिक्स पढ़ा था, कुछ नहीं करना है, बस थोड़ी सी चेंजिंग, ऊपर टू करना है, और नीचे थ्री करना है, ये होता है, समसंख देंगे तो एक N अगर हमने हटा दिया तो क्या बचा 2 कोस्टक में N प्लस 1 और यहां पर 2N प्लस 1 अपान नीचे कितना 3 यही दोस्तों इसका एबरेज हो गया वेर N इजकोल टू लवाई 2 किलर किसी का भी आप निकाल दीजिये अब आप से पूछा गया है प्रथम पचीज तो प्रथम पचीज का मतलब क्या होगा बताईए पचीज का मलब यह स्कॉर फोर स्कॉर डॉट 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 टू एन अंतिमपद होता है तो पच्चि लगेगा तो बताईए अंतिमपद कितना है पचास तो यहां पर पचास में रखेंगे तो कितना बचेगा पचीज उठा के नहीं रख दीजिए अबरेज इसकॉल टू टू पच्चेस और एक कितना हो जाएगा एक क्यावन और बटे नीचे तीन देन सॉल्व वही आपका अंसर हो जाएगा क्लिर समझ में आया तो दोस्तो इधर आपका योग भी कंफर्मोता जा रहा है और उधर आपका सिर्फ एन हटा देंगे तो क्या बन जाएगा औस भी बन जाएगा क्लिर आईए नेस्ट इसके बाद तीसरा प्रसंद देख लेते हैं या इसके आगे संख् संख्याओं के घनों का उसद क्या होगा संख्याओं के घनों का उसद क्या होगा तो आईए देखें सभी बच्चे अब संख्याओं के घनों का उसद पूछ लिया है तो संख्याओं के घनों का उसद कमला इसका योग पता होना चाहिए तो दोस्तों 2 के पावर 3, 4 के पाव आठ के पावर 3, डॉट डॉट यन के पावर 3, अब कह रहा है, प्रथम यन समसंख्याओं के घनों का योग, तो प्रथम यन संख्याओं के घनों का जो योग होता है, वो होता है, तू यन स्कॉाइर कोस्ठक में यन प्लस वन का होल स्कॉाइर, यह देखिए, क्या होता है, यहां से भी उपर वाले को हटा देते हैं क्योंकि यह हो चुका है इसका जो L बराबर है यन बराबर था L Y 2 अब यह हमारा फार्मूला बन गया लगातार समसंख्याओं के घनों का योग 2N स्कॉाइर कोस्टक में यन प्लस बन का होल स्कॉाइर यहां पर यन बराबर L Y 2 अब यहां से एक N के वला फटा दीजे औसद बन जाएगा तो औसद इसकॉल 2 यहां पर क्या हो जाएगा 2N एक N हटा दिया 2N कोस्टक में यन प्लस बन का होल स्कॉाइर यन प्लस बन का होल स्कॉाइर बस हो गया नीचे कुछ नहीं है N प्लस बन का होल स्कॉाइर यह इसका क्या हो गया अब क्या करेंगे यहीं पर रख दीजे तो N is equal to L Y 2 वैल्यू को पुट कर दीजेगा पूछा है प्रथम 10 तो दोस्तों प्रथम 10 का मतलब है अगर कहें तो अंतिम पद कितना होगा 20 होगा क्योंकि हम जानते हैं कि 2 4 clear dot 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 अंतिम पद 2 N होता है तो 10 यहाँ पर रखेंगे तो अंतिम पद कितना हो जाएगा 20 तो 20 वहाँ पर रख दीजे तो 20 महज जाए कितना बचेगा 10 तो यहाँ पर 2 into 10 10 और 10 सुरे 11 11 पावर होल स्कॉरे देन सॉल वही अंसर हो गया चित कर सकते हैं दोस्तों कभी भी गलत नहीं होगा तो मैं यह ट्रेक लेके चल रहा हूँ जिससे पूरी मैथमेटिक्स में आपका योग भी क्लियर होता जाए और आपका इधर क्या आपका एबरेज भी क्लियर होता जाए तो दोस्तों यहाँ तक क्लियर होगा सभी बच्चों का आईए नसर टाइब का प्रसन संख्याओं से संबंदित क्या बनता है आईए वो देख लेते हैं नसर टाइब का जो प्रसन बनेगा आपका वो इस तरीके से बनता है देखे नसर टाइब का प्रसन है नसर टाइब का प्रसन है दोस्तों प्रथम चालिस विसम संख्याओं का ओसद कितना होगा प्रथम चालिस विसम संख्याओं का ओसद कितना होगा अब प्राकरतिक फिर सम अब विसम तो क्या हो जाएगा 1 प्लस 3 प्लस 5 प्लस 7 डॉट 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 यन हम जानते हैं लगातार यन प्राकरतिक संख्याओं लगातार यन बिसम संख्याओं का उसद क्या होता है लगातार यन बिसम संख्याओं का योग लगातार यन बिसम संख्याओं का योग आप जानते हो an plus one why two होता है किसका प्राकर्तिक संख्या का ये किसका होता था प्राकर्तिक संख्या का जब दोस्तो दो हटा दिया तो sum संख्या का क्या बचा था un plus one अब हमें चाहिए बिसम संख्या का तो क्या होगा वन हटा देंगे तो एन इंटू एन एन की एन स्क्वाइर क्लिर तो ये सम ये प्राकरतिक संख्या का योग होता है सम संख्या में ये दो हटा देंगे तो ये मिल गया बिसम संख्या में वन भी हटा देंगे तो एन इंटू एन एन स्क्वाइर हो गया क्लिर तो ये हमारा क्या हो जाएगा एन स्क्वाइर ये क्या हो जाएगा हमारा एन स्क्वाइर ऐसे भी लिख सकते हो क्लिर ये हमारा योग हो गया वेर एन इजकुल टू यल प्लस वन वाई टू क्लिर यल प्लस वन वाई टू अंतिम पद में एक जोड के दो से भाग देना है अब इसी का अगर हमें यहाँ से क्या कर ले एबरेज ग्यात करना हो तो एक एन हटा दो तो एन स्क्वाईर है तो दोस्तों क्या हो जाएगा एन यहीं स्का क्या हो जाएगा एबरेज वेर N is equal to L plus 1Y2 यह नहीं कि आप से कहा गया है पर्थम 40 बिसम संख्याओं का उसद कितना होगा तो पर्थम 40 बिसम संख्याओं का उसद भी कितना होगा 40 होगा क्योंकि N कह रहा है और N ही क्या होता है अंसर होता है किसी बच्चे को दिक्कत अगर आप ऐसे करना चाहते हो तो मैं वैसे भी बता सकता हूँ क्लिर देखिए कैसे मान लीजिए आप कह रहे हैं कि अगर पर्थम 40 बिसम संख्याओं यानि कि 1, 3, 5, 7, dot, dot, 2N, minus 1 यह अंतिम पद होता है आप अंतिम 40 कह रहे हो तो यह अंकी बेलू 40 रखेंगे 2 into 40, minus 1 तो यहाँ पर किता हो 42, 80 और 80 में से एक जाएगा अंतिम पद 79 हो गया पर थम पद 1 हो गया यह A का मान है यह L का मान है फार्मूला आप जानते हो L बरावर A, Y, 2 एवरिज बरावर A, PLUS L, Y, 2 रख दीजे मान 1, PLUS यहाँ पर कितना 79 अपान नीचे कितना 2, उपर 80 बटे 2 तो भी दोस्तों कितना आएगा 40 तो तरीके बहुत हैं लेकिन मैं जिस ट्रेक्ट पर आपको ले जाना चाहता हूँ कि आप without calculation देख के answer मार देए तो वो यह तरीका है आईए नस्ट इसके बाद देख लेते हैं अब कोई अगर आपसे पूछ लेता है पर्थम 40 विसम संख्याओं का योग इतना है अब यदि आपसे किसी ने पूछ लिया देखे अब यदि किसी ने आपसे पूछ लिया इस तरीके का प्रसन भी बना हुआ है पचासी तक के सभी प्राकरतिक विसम संख्याओं का योग क्या होगा पचासी तक के यह नहीं कि 1 प्लस 3 प्लस 5 प्लस 7 डॉट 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 पचासी तक पचासी तक कह रहा है इसका मतलब है कि अन्तिम पद यह क्या है यल और यह क्या है हमारा ए पचासी तक के पचासी तक के मतलब यह और पहले बाले में क्या कह रहा था प्रथम 40 विसम संख्याओं प्रथम 40 का मलब 22 का अंतर होता है तो 80 तक पहुंचेंगे कि नहीं लेकिन यहां कह रहा है निके हो जाएगा छ्यासी बटेदो और यहांपर काड़ देंगे दो चोपो और दो तिया कितना अंसर होगा फुर्टी-थ्री अंसर होगा देनांसर, क्लिर, तो अगर तक कह दे तो अंतिम पद यही होगा और यदी कह दे पृथम इतना तो फिर आपका अंतिम पद निकालना होगा clear यह हमने एक निकाल दिया अब देखिए नैस्प्रस्नस में क्ढ़ेगा दिया गया है साथ सेबन प्राकृतिक बिसम संख्याओं के बर्गों का ओसद क्या होगा तो अब यहाँ पे है वन का होल स्कौर प्लस थ्री का होल स्कौर प्लस 5 का हॉल इसक्वाइर डॉट डॉट इन स्क्वाइर अब इसका योग चाहिए तो प्रथम इन बिसम संख्याओं प्रथम इन बिसम संख्याओं के बरगों का योग क्या होता है यहां उठकर लें इन यहां पर 4N स्क्वाइर माइनस 1 अपान 3 यह होता है दोस्तो योग यह क्या होता है योग वेर N इसक्वाइर माइनस 1 अपान 3 यह दोस्तो एबरेज बन गया वेर N इसक्वाइर माइनस 1 अपान 3 अब आपको value put करना है तो कह रहा है प्रथम प्रथम 15 प्रथम 15 यहां कि 1 square, 2 square, sorry 3 square 5 square, dot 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 2N minus 1 तो 2N minus 1 15 दूनी 30 और 30 में से एक जाएगा कित अब चेगा 29 यहां तक आपको उसत ग्याद करना है अब करना है तो बताइए यह क्या हो जाएगा N is equal to कितना हो जाएगा N is equal to, sorry यह पद क्या है, N अंतिम पद है रख दीजे, 29 plus 1 upon 2 30 मैं से जोड़ेंगे 2, N की value 15 तो यहां पर रख दीजे, 15 15 में, 15 पंदा में 225, 4 से गुणा करके 1 से गटा के, 3 से भाग दे दीजेगा वही क्या हो जाएगा, औसद हो जाएगा clear, तो समझने की कोशिस करिए आईए, last एक मैं आपको और बता देता हूँ, clear देखिए दोस्तों, समझेंगे तभी समझ में आएगा, तरीके बहुत है हमारे पास, लेकर मैं एक इस track पे लेके चल रहा हूँ, जिससे आप बहुत आसानी से question solve कर सकें आईए देखते हैं, next प्रस्ण क्या है, अगर यहाँ पर दिया था one का whole square, अब कह रहा है प्रथम दस प्राकरतिक, प्रथम दस बिसम, संख्याओं के घनों का उसद क्या होगा, तो one cube प्रथम दस संख्याओं के घनों का योग ले ले, तो दोस्तों होता है n square और कोस्टक में होता है 2n square minus 1, 2n square minus 1, यह होता है घनों का योग, उपर वाले का n हटा देते हैं, clear, यह छोटा कर देते हैं, l plus 1y2 अब यह हमने निकाल दिया, यह होता है योग, जहां पर n is equal to l plus 1y2, अब इसी का हमको क्या निकालना है average, तो average निकालना है, तो a can't हटा दो, तो average is equal to n, कोस्टक में 2n square minus 1, यही दोस्तों हो गया, average, where n is equal to l plus 1y2, clear, यही हमारा क्या हो जाएगा, answer हो जाएगा, clear है, तो उमीद करता हूँ, कि यहां तक सभी बच्चों को कोई भी natural number, प्राकिर्टिक संख्याओं का उसद पूछ ले, clear, चाहे वो प्राकिर्टे हो, चाहे वर्ग हो, चाहे वो घन हो कोई भी sum संख्याओं में पूछ ले चाहे वो आपका sum हो, चाहे वो वर्ग हो, चाहे वो sum का cube हो कोई भी आपका विसम पूछ ले, चाहे वो विसम का वर्ग पूछ ले, या विसम का क्यों पूछ ले, तो no type के प्रस्न संख्याओं से संबंदित देखते ही आंसर मार दीजेगा clear, without calculation और जादा घबडाने की जरूरत नहीं है, अब इसमें और प्रस्न कैसे बनते हैं, संख्याओं से संबंदित, आईए देख लेते हैं ये भी प्रस्न आपका आया हुआ है जैसे अगर किसी ने पूछ लिया इस तरीके का प्रस्न भी बनता है बीस तथा पचास के मद्द तो देखे, यहाँ पर है बीस और डॉट बीस के बाद क्या आएगा बीस तथा इतने के सभी संख्या तो क्या हो जाएगा बाईस, चौबेस, फोर्टी एट, फिप्टी ऐसे कुछ लिखा जाएगा हमें कह रहा है कि बीस और इसके बीच में लेना है तो इसके बीच में यह संख्या A होगी और यह संख्या इसके लिए L होगी क्योंकि सभी का डिफ्रेंस अमान होगा अब हम जानते हैं A बराबर L पाई 2 रख दीजे, A की बैलू कित्ती है 22, L की बैलू कित्ती है 48, 2 से भाग दे डालिए वही क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा 70 और 70 में से इसको जोड़ेंगे 70 और 70 में अग 2 से देंगे तो आंसर कित्ता होगा 35 तो आंसर कित्ता हो जाएगा 35 चेक कर लीजे, correct आंसर होगा समझ गये, आईए नेस्ट इसके बाद और आगे चलते हैं अब इसमें जो प्रिष्ण और बनता है वो इस तरीके से बनता है संख्याओं पर आधारित प्रिष्ण का नस्ट देखते हैं नस्ट बनता है दोस्तों इतना करने के बाद नस्ट कोश्चन बनता है देखे 5 के प्रथम 31 गुणजों का आसद क्या होगा मैं कुश्चन लिख दे रहा हूँ कई बार PCS में पुछा गया है 5 के प्रथम 5 के प्रथम 31 गुणजों गुणज का मलब होता है multiple तो क्या है 5 के प्रथम 31 31 गुणजों का ओशद गुणों का ओशद क्या होगा अब ध्यान से देखेंगे कह रहा है प्रथम 5 के प्रथम 31 गुणजों का ओशद क्या होगा अब ओशद मलब होता है दोस्तों गुणजों मलब होता है multiple जैसे अगर 5 के multiple ले ले 5 एकम 5 5 दूना 10 5 तीय 15 5 को 20 5 को 20 25 25 कितने तक लेना है 31 तक लेना है इसका मतलब अगर हम इसमें 5 कोमा ले ले यानि कि 1 प्लस 2 प्लस 3 प्लस 4 प्लस डॉट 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 31 यही तो मतलब हुआ 31 गुणजों जैने कि 5 एकम 5 5 दूना 10 5 तीय 15 25 25 अंतिम पत यहां से निकल जाएगा तो इसको अंदर गोड़ा करेंगे तो बोलो 5 एकम 5 5 दूना 10 और अंतिम पत जरा यहां से देखेंगे 5 एकम 5 और 5 तीय 15 यह दोस्तों क्या होगे हमारा अंतिम पत यह होगा और प्रथम पत यह होगा फार्मूला जानते हैं A प्लस L Y 2 क्लिर बेल्यू पुट कर देंगे वही अंसर हो जाएगा तो यहां पर इसको कर देंगे तो बोलो कितना हो जाएगा 55 और 5 जोड़ेंगे कितना है 160 बटे 2 और यहां पर कर देंगे तो 8 दुनी 16 यहनि कि कितना हो जाएगा 80 कितना अबरेज होगा ए बराबर एल पे ए बराबर ए प्लस एल वाई टू जहांपर ए प्रत्थम पद है एल अंतिम पद है और दो से भाग दे देना है वही हमारा आंसर हो जाएगा आईए अब नेस्ट आगे चलते हैं देखे इसका एक ट्रिक भी बनता है कह रहा है प्रत्थम एन के इतने पदों का गुरंफल क्या होगा तो अगर हम कहें के के एन गुर्जों का ओशद बराबर के के एन गुर्जों का ओशद के क्या है जैसे 5 हो गया के के एन गुर्जों का ओशद बराबर होता है के इंटू एन प्लस वन वाई टू हमेशा जब कभी गुर्जों से सम्मंदित प्रिस्न पूछा जाए तो अभी जनरल तरीका मैंने आपको बता दिया ये ट्रिक तरीका अब बताईए कह रहा है के के यन गुड़ज तो बताओ 5 के कितने गुड़ज 31 गुड़ज तो के का मान 5 हो गया यन की value 31 हो गई रख दीजे इसका उसत क्या होगा के के पूछा इसलिए 5 into 31 कितना है आप है 31 plus 1 बटे 2 then solve 5 into 31 2 32 बटे 2 हो जाएगा यहां से चलेंगे 5 into इसको काड़ देंगे 16 32 16 और 16 पंचे कितना 80 बताईए आया था के नहीं आया था तो यह एक trick है उसको आप देख लिजे फिलाल जनल तरीका मैंने आपको बता दिया है 31 गुड़ज का मला होता है multiple और multiple हमेशा कैसे होते हैं multiple अनंत तक होते हैं पांच एकम पांच पांच दूना दस पांच तिया पंदरा डॉट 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 अनंत तक चलेंगे जैसे अगर कोई कह दे दो के अनंत गुड़ज तो दो एक कम दो दूना चार दो तिया छे क्लर एंड स्वान तो आईए अब इसका एक कोश्शन और देखें PCS में आया है वो क्या है सभी बच्चे देखें कोश्शन था इसका एक कोश्शन दिया है प्रथम पांच तीन के गुणजों का उसद क्या होगा प्रफम पांच तीन के गोनजों का तो अब यहां पर सीधे हम जानते हैं के इंटू यन प्लस 1 वाई टू प्रफम है प्रफम पांच प्रफम पांच लिया है यानि की यान वैलू पांच है और तीन के गोनज है तो उल्टा है रहा है ना question सुनिए प्रथम 5 यहन की value 5 हो गई प्रथम 5 तीन के गुणजों का औसद क्या होगा तो कहने का मनला प्रथम 5 तीन के यहन के की value 3 है और plus 5 के कह रहा है यहन की 5 यहन की value 5 plus 1 बटे 2 then solve वही answer 3 into 6 बटे 2 2 3 और 3 3 का 9 यही हमारा क्या हो गया answer हो गया clear तो दोस्तों इस तरीके से प्रशन भी आपके गुणजों से संबंदित पूछे जाते हैं clear सिर्फ समझने की देरी होती है इस प्रशन को एक बार फिर समझ यह सुनिए प्रथम 5 यहन के गुणजों का औसद क्या होगा clear तो यह रख दीजिए वही answer हो गया अब इसके बाद इसमें एक प्रशन और बनता है clear जो है संख्याओं से संबंदित एक प्रशन और है देखिए क्या है question question दोस्तों दिया गया है कि आप से पूछेगा 24 के सभी गुणजों का औसद बताईए या 60 के सभी गुणजों का औसद बताईए clear देखिए question है 24 के 24 के सभी गुणजों का औसद बताओ या बताईए पर एक question और पूछा गया एक जाम में 60 के सभी गुणजों का औसद बताओ हो सकता आगे पूछ ले 15 के सभी गुणजों का औसद बताओ clear तो गुणज का मतलब क्या होता है multiple अभी मैंने आपको बोला गुणज का मतलब क्या होता है इतने के सभी गुणजों का औसद बताईए अब गुणजों का मतलब क्या होता है जैसे उपर कह दिया है गुणजों का उसद या उनके फैक्टर का अपबर्तकों गुणजों को इसमें लिखा है अपबर्तकों यहां गुणजों तो बता दिया हूँ अपबर्तकों अपबर्त का मलब होता है उनके फैक्टर क्या होता है फैक्टर साट के सभी अपबर्तकों अपबर्तकों, अपबर्तकों मलब फैक्टर, वहाँ पर था गुणज, अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, अपबर्तकों, यहाँ इसको बोलते हैं फैक्टर, वहाँ पर क्या बोलते थे, मल्टीपल, वहाँ पर क्या बोलते थे, मल्टीपल, तो अब यहाँ अपबर्तकों, ए पुरता का मला फैक्टर, फैक्टर का मला जिससे वो बैलू पूरी तरीके से कट जाए, clear, तो आईए देखते हैं, 1 से ये कट जाएगा, 2 से कट जाएगा, 8 तरीक 24, 8 चोको 32, 5 से नहीं कटेगा, 6 चोको 24, 7 से नहीं कटेगा, 8 से कट जाएगा, clear, फिर किस से कटेगा ये, देखो, एक से कट जाएगा, 2 से कटेगा, 3 से कटेगा, 4 से भी कट जाएगा, 6 से 12 से, clear, तो ये इसके क्या हो गए दोस्तो, अपवर्तक हो गए, clear, अब इन ही अपवर्तकों का आपको क्या बताना है, आउसद बताना है, तो ये एक सेक्वेंस में तो हैं नहीं, तो आपको formula कौन सा लगाना पड़ेगा A is equal to T upon एन तो लगा दीजे तो average is equal to 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 6 plus 8 plus 12 plus 24 upon कित्ते अब बड़ तक हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 से इसको भाग दे दीजेगा जो होगा वही दोस्तों हमारा क्या हो जाएगा answer हो जाएगा clear किसी बच्चे को दिक्त अब वही 60 का कर लीजेगा 60 का कहने का मतलब क्या है कि यहाँ पर 60 लिखिए और 60 के अपबर तक पहले खोजिए जो भी संख्या है यह संख्या 1 से कटेगी यह संख्या 2 से कटेगी यह संख्या 3 से कटेगी अगर इसको हम तीन से कटेंगे तो भी कटेंगी तीन से कटेंगी फिर यह संख्या चार से भी कटेंगी पांस से भी कटेंगी छे से भी कटेंगी साथ से नहीं कटेंगी आठ से भी नहीं कटेंगी दस दस से कटेंगी बारा पंचे साथ भी कटेंगी 13 सनी कटेगी 15, 4, 60 कटेगी 20, 63, 60 कटेगी 20, 63, 60 कटेगी पिर 3, 30 से कटेगी और 30 से कटेगी और 60 से कटेगी यह 60 के हो गए अब बर्तक सभी को जोड़ दीजेगा और 1, 2, 3, 4, 5 है जितने हैं उससे उणा लगा दीजेगा वही हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा इतना सभी बच्चों को किलियर है अब दोस्तों यह हमने संख्याओं से सभी संबंधित प्रसना आपको बता दिये अब हम इसके बाद चलेंगे जो बेरी बेरी इंपोर्टेंट है आईए अब उसको देख लेते हैं देखें नेस्ट इसमें क्या है सभी बच्चे द्यान से देखें अब इसमें संख्याओं से संबंधित जैसे ही कोई प्रसना आता है समसंख्या, बिसमसंख्या, अपबर्त, गुणाज क्लिर, कोई संख्या दी गई है देखते ही आंसर मार देंगे यहां तक आपको फुली कमांड होना चाहिए या फुली कॉन्फिडेंस आपका होना चाहिए तो अब दोस्तो इसके बाद जो होता है वो इस तरीके के प्रसन बनते हैं इसके लिए मैं एक जबरज़स ट्रिक आपको बताऊंगा देखिए क्या इसमें प्रसन बनता है कि नहीं साथ क्रमिक प्राकरतिक संख्याओं का उसद इतना है अब कोई क्रम से संख्याओं दी होती है और उसके बारे में पूछ लिया जाता है तो मैं नेस्ट वीडियो में इसका डिसकसन करूँगा दोस्तो नेस्ट वीडियो में इस चीज का डिसकसन आपसे कर दूँगा और इसके बाद धीरे धीरे इसको चलने दीजिए जितना समय में ले रहूंगा अतना ही मैं आपको जाद आच्छे से पढ़ाऊंगा और दोस्तों जो PDF है वो सिक्वेंस वाज बनाई गई है जो आपके लिए बहुत जाद इंपोर्टेंट है तो PDF आफación Node वोहाँ से डाउनलोड कर लिजे हमारी बेबसाइट पर जाकर के बेबसाइट पर जाकर PDF को डाउनलोड कर लिजे या वहाँ से प्रिंट आउट ले लिजे और फिर जो मैं थियूरी बताता हूँ और किताब या सीट ले करके बैढ़ जाईए और एक एक question solve कर लीजे दोस्तों जब तक आप concept नहीं clear करेंगे तब तक आपको दिक्कत होगी इसलिए concept पहले पढ़ लीजे base पहले बना लीजे इसके बाद चुटकियों में question solve होते हैं क्योंकि दोस्तों कभी भी आवकात नहीं पूछी जाती है हमेशा सिर्फ knowledge चेक किया जाता है और conceptual knowledge रटने वाले बच्चों का कुछ नहीं होने वाला clear सिर्फ conceptual क्योंकि वहाँ पर present of mind चाहिए रटने वाले select नहीं होते रटने वाले वहाँ पर कुछ नहीं कर पाते clear वो गलती से select हो जाते हैं इसलिए concept दोस्तों generate करिए तभी कोछ हो पाएगा तो next video मिलते हैं तब तक के लिए धन्नबाद दोस्तों